Hello dear students, wish you a very good morning. Dear students, in this video I am going to make you solve the exercise of the poem The Shed for class 7th. इससे पहले हमने इसका एक्सप्लेन आपको किया था इस पोएम का, और उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे से समझ गए होंगे उसको। और सभी छात्र इन क्वेश्चन को बड़े अच्छे से समझ लीजिए और याद कर लीजिए ताकि आपको आने वाले एग्ज़ाम के लिए ये मददगार हों। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी छात्र इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। हम इसी तरह सारी वीडियोस बनाते जाएंगे ताकि आप जब भी चाहें इन वीडियोस को देख करके अपनी तैयारी कर सकें और बहुत अच्छे मार्क्स एग्ज़ाम में गेन कर सकें। तो dear students, this is your first question from the poem The Shed. Who is the speaker of this poem? देखिए ये पहला क्वेश्चन है आपका, who is the speaker in the poem, और ये इसका आंसर है the speaker of the poem is poet Frank Flynn when he was a small boy. ये पहला क्वेश्चन है, आप इसको लर्न कीजिएगा। जो सेड पोएम है उसके राइटर हैं फ्रैंक फ्लिन और इन्होंने इसको लिखा है जब ये छोटे बच्चे थे। और सेकंड क्वेश्चन है, देखिए, इज सी और ही आफ्रेड और क्यूरियस और बोथ, और इसका आंसर है सी और he was curious not afraid as she oblique he always peep through that window and ready to take a peep. A peep है ये जो पीक लिखा है वर्ड, इसको देख लीजिएगा, ये पीप नहीं है, पीक, पीक नहीं है, पीप है, P double E P, peep माने होता है झांकना, पीप वन डे, तो इसको करेक्ट कर लेना। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका what is she oblique he planning to do soon, और इसका जो आंसर है वो है थर्ड, देखिए सी और he is planning to go inside the shed soon.
और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो लास्ट क्वेश्चन है, but not just yet suggests doubt, fear, hesitation, laziness और समथिंग एल्स। जो लास्ट में कवि बोलता है बट not just yet, लेकिन अभी नहीं, तो ये बात हमें शक पैदा करता है, कह रहा है, या फिर फियर पैदा करता है, या फिर हेजिटेशन, या फिर उसकी लेजीनेस, या फिर कोई अन्य चीज़। Choose the word which seems right to you, tell others why you choose it. तो देखिए कवि ने ऐसा क्यों कहा, इसका आंसर है but not just yet suggests that hesitation of the poet from going inside that shed. तो ये शब्द से हमको ये पता चलता है कि कवि अभी जो है हेजिटेट है उस शेड के अंदर जाने में। Though he was confident that there were no ghost, यद्यपि उसे इस बात का पूर्ण विश्वास था कि वहाँ कोई भूत नहीं रहता, but still he was hesitate, लेकिन फिर भी वो हिचकिचाता है वहाँ जाने से। इनसाइड एंड थॉट, और वो सोचता है that soon he will go inside the shed but not now, लेकिन वो ऐसा सोचता है कि फिर कभी वो जाएगा लेकिन अभी नहीं, क्योंकि वो बच्चा है, यद्यपि उसे ये एहसास है कि वहाँ कोई भूत नहीं रहता, लेकिन फिर भी वो कहता है कि अभी वो वहाँ नहीं जाएगा लेकिन फिर कभी ज़रूर जाएगा। और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, क्या तुम्हारे, अ, पड़ोस में, क्या तुम्हारे वहाँ कोई ऐसा अगल बगल में नेबर में कोई ऐसा रूम है जहाँ तुम जाने से डरते हो? तो ये वाले क्वेश्चन का आंसर आपने स्वयं करना है, स्वयं करके आप हमको उसको बताएंगे। So that's all, have a nice day. और हाँ, एक बार फिर से अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस आप तक शीघ्र पहुंच सकें। Thank you, have a nice day.